नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Rahul Raskar academy के एक नए वीडियो में। तो आज का वीडियो होगा RTE admission के बारे में। सो, बहुत सारे पेरेंट्स को पता नहीं है RTE स्कीम, तो आज हम उस पर नज़र डालेंगे और देखेंगे कि हमारे बच्चों को RTE स्कीम के थ्रू अच्छे स्कूल में कैसे admission मिल सकता है। चलो तो वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे पेरेंट के साथ शेयर कीजिए। चलो तो शुरू करते हैं। सो RTE स्कीम के लिए हमें RTE हम गूगल में सर्च कर सकते हैं और पहला ही रिजल्ट आएगा student maharashtra dot G O V dot in. तो ये maharashtra के लिए वेबसाइट है, तो हम देखते हैं इस वेबसाइट पे। तो हम होम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरी मराठी में जानकारी मिलेगी। तो इसमें लिखा है कि जो वेटिंग लिस्ट में है तो वो एडमिट कार्ड का प्रिंट नहीं किया तो भी चलेगा, क्योंकि उनका जो एडमिट कार्ड है उस पर वेटिंग लिस्ट है, तो सेकेंड राउंड में आपको कंफर्म admission मिल सकता है। और जिस बच्चों को कंफर्म admission मिला है उसका लास्ट डेट है 29 अप्रैल 2022। तो जब आपके बच-, बच्चे का कंफर्म admission मिलेगा तो आपको स्कूल या गवर्नमेंट के पोर्टल से एसएमएस वो सेंड करेंगे, बट वो बोल रहे हैं कि उस एसएमएस पे डिपेंड मत रहिए, नेटवर्क के कारण वो एसएमएस डिलीवर नहीं होगा, तो आप उस पोर्टल पे लॉगिन कीजिए और चेक कीजिए कि आपके बच्चे का नाम उस लॉटरी लिस्ट में है या नहीं। तो जिस बच्चे का लॉटरी लिस्ट में नाम है वो अलॉटमेंट लेटर प्रिंट कर सकते हैं RTE पोर्टल पे जाके, और जो यूजर नेम और पासवर्ड है वो किसी नोटबुक पे आप नोट कर लीजिए, क्योंकि ये प्रोसेस में लगने वाला है। देन आपको जब अलॉटमेंट लेटर प्रिंट करने में कुछ तकलीफ होती है तो आप नजदीक के केंद्र पे जाके उसका प्रिंट निकाल सकते हैं। सो, वो जरूर है, उसकी जरूरत है अलॉटमेंट लेटर की स्कूल में admission के document देने के लिए, विथ उसके साथ हमें अलॉटमेंट लेटर देना जरूरी है। तो यहाँ पे पूरे जीआरएस है कि क्या-क्या।
उसके नियम है, सरकारी नियम, तो हम जान सकते हैं। यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन हमी पत्र की पेरेंट्स ने ये हमी पत्र प्रिंट करवा के उस पर पूरा डिटेल फिल करके स्कूल को सबमिट करना है। सो, उसके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी है उन्होंने। तो पहला है डोमासाइल सर्टिफिकेट कि हम कहाँ रहते हैं उसका, तो उस पे rationing card, driving licence, light bill, phone bill, then पानी पट्टी, घर पट्टी, बैंक का passbook, Aadhaar card, voting card, passport, passport ये भी चलेगा। ये आपके पास नहीं है तो आप निवासी document कुछ दे सकते हैं जो रेंट एग्रीमेंट है उसके लिए, बट वो रेंट एग्रीमेंट जब हम फॉर्म भरते हैं उससे पहले वाला होना चाहिए और मिनिमम कम से कम वो ग्यारह महीनों का होना चाहिए। और गैस बुक है भारत गैस का और या किसी गैस का, वो उन्होंने रद्द किया है। Then दूसरा document है कि जो बैकवर्ड क्लास है उसके लिए कास्ट सर्टिफिकेट जरूरी है और इस साल में इनकम सर्टिफिकेट की कोई जरूरत नहीं है बैकवर्ड क्लास के लिए, बट ओपन कैटेगरी के लिए इनकम सर्टिफिकेट जरूरी है। उसका लिमिट है मैक्सिमम वन लाख, एक लाख से कम इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। तहसीलदार या उपजिलाधिकारी या उप विभागीय महसूल अधिकारी, उनका कास्ट सर्टिफिकेट जरूरी है। और ये कास्ट सर्टिफिकेट बच्चे का होगा भी तो चलेगा, नहीं है तो पेरेंट्स का भी चलेगा, बट जिस राज्य में अप्लाई किया है उस राज्य का ही लगेगा। दूसरे राज्य से कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो नहीं चलेगा। Then handicap है तो हैंडीकैप का certificate, H I V, H I V affected है तो उनका सर्टिफिकेट, then income certificate. तो इनकम सर्टिफिकेट ये 2020-21 या 21-22 का चलेगा और उसमें इनकम सर्टिफिकेट में ओपन कैटेगरी को इनकम का लिमिट है एक लाख, एक लाख से कम होना चाहिए और दूसरे राज्य का कंसिडर नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल आप maharashtra में अप्लाई कर रहे हैं और दूसरे राज्य मध्य प्रदेश का इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पे नहीं चलेगा। तीसरा है बर्थ सर्टिफिकेट। तो बर्थ सर्टिफिकेट जिसमें बच्चे का नाम, डेट ऑफ बर्थ है, वो कंपलसरी है।
Then divorce woman in that उन, उनका डाइवोर्स सर्टिफिकेट लगेगा। और जो भी पालक है उनका इकलौती संतान है गर्ल चाइल्ड, देन उनको उनके लिए एकल पालकत्व का सर्टिफिकेट लगेगा। तो एकल पालकत्व मतलब कि उस बच्चे को एक ही पेरेंट है। तो ऐसे प्रकार के डॉक्यूमेंट्स है वो हमें फॉर्म भरने से पहले वो जमा करने हैं। तो उसके लिए हमें टाइम भी मिलता है, जब हम फॉर्म भरते हैं तो उससे पहले हमें कुछ document नहीं है, फॉर एग्जांपल डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है, तो हम रेंट एग्रीमेंट कर सकते हैं हमारे प्रॉपर्टी ओनर के साथ। तो चलो फिर से चलते हैं वेबसाइट पे। तो ये हो गया रिक्वायरमेंट document. यहाँ पे हम स्कूल की लिस्ट भी देख सकते हैं, उसकी फी क्या है, यहाँ पे हेल्प सेंटर के डिटेल्स है, admission का शेड्यूल है, तो यहाँ पे हम राउंड्स डाल के चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो पूरा डिटेल होने वाला है, तो आप लास्ट तक बने रहिए। तो यहाँ पे हम ईयर सिलेक्ट कर सकते हैं, then round and then regular selection. तो इसमें यहाँ पे पूरा डिटेल दिया जाएगा कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट कब तक है, कहाँ कब से शुरू हुआ और पहले राउंड की admission कंफर्म करने की लास्ट डेट क्या है। यहाँ पे नोट में कुछ इम्पोर्टेंट नोट होगा तो वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पे है सिलेक्टेड स्टूडेंट कि जिन बच्चों का भी सिलेक्शन हुआ है उनका डिटेल यहाँ पे दिख जाएगा। देन वेटिंग लिस्ट, यहाँ पे वेटिंग लिस्ट दिखेगा। जो भी बच्चे एडमिटेड है यहाँ पे दिख जाएगा एडमिटेड। तो एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, admission शेड्यूल, तो यहाँ पे दिख जाएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज, यहाँ पे admission शेड्यूल दिख जाएगा। यहाँ पे सिलेक्शन लिस्ट हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो admission हम ले सकते हैं पाँच अप्रैल से ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल तक। उसके बाद वो कंसीडर नहीं करेंगे।
कुछ नोट होगा तो वो यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे। सिलेक्टेड लिस्ट, हमें डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट चाहिए तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करके हम चेक कर सकते हैं। वेटिंग लिस्ट, यहाँ पे हम वेटिंग लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। Handicap student, then not selected student, उनका भी हम लिस्ट चेक कर सकते हैं। देन एडमिटेड स्टूडेंट, तो यहाँ पे हम डिस्ट्रिक्ट सर्च करके admission एडमिटेड स्टूडेंट भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने तो यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ, तो एक बार रिफ्रेश करता हूँ। कभी-कभी कुछ ड्रॉप डाउन नहीं आता तो हम उस पेज को रिफ्रेश कर सकते हैं और फिर से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्टेड, सिलेक्टेड नहीं, एडमिटेड चाहिए हमें, तो एडमिटेड क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ईयर सिलेक्ट करेंगे, कौन सा डिस्ट्रिक्ट चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ pune डिस्ट्रिक्ट, राउंड वन, यहाँ पे round one, school wise list चाहिए मुझे। यहाँ पे मैं ब्लॉक मतलब वहाँ का एरिया सिलेक्ट करूँगा। फॉर एग्जांपल मुझे चाहिए हवेली का लिस्ट, तो हवेली के पूरे स्कूल का यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा और मुझे चेक करना है the H D F C school. तो मैं यहाँ पे H D F C school देखूंगा और उस पर गो पे क्लिक करूंगा तो वहाँ पे पूरा लिस्ट आ जाएगा कितने बच्चों को उन्होंने एडमिट किया है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मेरी बच्ची का नाम है यहाँ पे, तो उन्होंने 9th अप्रैल को उन्होंने एडमिट किया है। तो Admission Process क्या है, तो उन्होंने पूरा डिटेल दिया है कि पार्ट वन है स्कूल, तो जो स्कूल है वो डिटेल देगा गवर्नमेंट को कि, अ, उनके स्कूल में RTE के लिए कितना वैकेंसी है वो फिल करेगा। तो उसके बाद जो पेरेंट्स है वो बच्चे के लिए रजिस्टर करेंगे सिस्टम में, उसमें रजिस्टर मोबाइल डालेंगे, चाइल्ड का डिटेल डालेंगे, पेरेंट्स का डिटेल डालेंगे और वो जहाँ रह रहे हैं उसका एड्रेस डालेंगे। तो उसके एरिया में एक किलोमीटर से तीन किलोमीटर के रेंज में जो भी स्कूल है उसमें से दस स्कूल वो सिलेक्ट कर सकते हैं। देन जो जरूरी document है वो अपलोड करने होंगे।
तो फॉर्म भरते समय तो कुछ document जरूरी नहीं होते, बट जब हम हमें लॉटरी में हमारे बच्चे का नाम आता है तो वो स्कूल में जाके ओरिजिनल और उसकी जेरोक्स कॉपी हमें सबमिट करनी पड़ती है। तो डॉक्यूमेंट्स कुछ अपलोड करने होंगे तो वो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद वहाँ पे टिक कर सकते हैं कि कौन से document रिक्वायर्ड है, हमारे पास है या नहीं। वो कि एक होगा बर्थ सर्टिफिकेट बच्चे का, देन डोमासाइल सर्टिफिकेट जहाँ रह रहे हैं उसका एड्रेस प्रूफ, एंड तीसरा कैटेगरी का है तो कास्ट सर्टिफिकेट, और या ओपन का होगा तो एक लाख से कम का इनकम सर्टिफिकेट। और ये कंफर्म admission करेंगे, कंफर्म के सिवा वो लॉटरी के लिए कंसिडर नहीं करेंगे। हम फॉर्म भरते बट कंफर्म नहीं करेंगे तो वो कंसिडर नहीं होगा। तो कंफर्म करना बहुत जरूरी है, उसका प्रिंट निकाल के रखिए। देन जो डेट दी है उस डेट में लॉटरी वो निकालेंगे और उस पोर्टल पे दिख जाएगा कि लॉटरी लिस्ट में किन बच्चों का नाम आया है। तो जो सिलेक्टेड लिस्ट है उसका जो वेबसाइट पे लिस्ट पब्लिश होगा तो हम लॉगिन करके उनका एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं और original document, admit card, then self declaration, वो हमें उसके दो कॉपी, एक ओरिजिनल और एक जेरोक्स स्कूल में जाके सबमिट करनी है। तो उसके बाद स्कूल हमारे बच्चे का admission कंफर्म करेगा और तहसील में जाके ओरिजिनल document कमेटी के थ्रू कंफर्म करवाएगा। तो उसका लॉजिक क्या है वो भी वहाँ पे दिया है, पेरेंट्स के लिए कुछ सूचना वो भी दिया है। तो यहाँ पे जाके हम हमारे बच्चे के एप्लीकेशन का भी रिजल्ट क्या है वो चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने मेरे बच्चे का यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाल दिया और गो पे क्लिक किया तो यहाँ पे दिख जाएगा कि उसको ये स्कूल अलॉटेड है और मैंने document सबमिट किए हैं तो स्कूल ने उसे एडमिट किया है और उसका डेट दिख जाएगा। तो लास्ट में पूरे state के डिस्ट्रिक्ट और उसमें कितनी स्कूल्स है, उसमें वैकेंसी कितना है, टोटल एप्लीकेशन कितने आए हैं, सिलेक्ट कितने हुए और कंफर्म कितने हुए, उसका लिस्ट हमें दिख जाएगा। चलो तो लॉगिन करके देख लेते हैं कि कैसे फॉर्म भरते हैं। अभी तो उसका लास्ट डेट निकल गया, उसका लास्ट डेट, उसका नोटिफिकेशन आता है जनवरी या फरवरी में और उसका लास्ट डेट रहता है फरवरी या एक्सटेंड होता है मार्च तक। तो पेरेंट्स को सतर्क रहना चाहिए और उसका एज लिमिट है छः साल वो दिसंबर तक कंप्लीट होगा तो भी चलेगा। मतलब अभी बच्चों का जब फॉर्म भरते समय पाँच साल कंप्लीट फाइव पॉइंट पाँच साल और चार पाँच महीने हुए तो भी वो कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि वो ईयर एंड का जो एलिजिबिलिटी मंथ है वो चेक करते हैं। तो दिसंबर तक उसका छः साल का अपना बच्चा होना चाहिए और छः से साढ़े सात साल। चलो तो लॉगिन करके चेक करते हैं। पहला लॉगिन है स्कूल का और दूसरा लॉगिन है जो स्टूडेंट, जो पेरेंट्स अप्लाई कर रहे हैं हमारे बच्चों को उनके लिए। तो यहाँ पे कैप्चा कैपिटल स्मॉल करेक्ट डालना होगा। तो यहाँ पे हम पूरा चाइल्ड का इंफॉर्मेशन भर देते हैं, एड्रेस, देन गूगल मैप पे हमारा घर लोकेट करते हैं। देन उसके बाद में उसको मीडियम कौन सा चाहिए, उसकी कैटेगरी क्या है, वो डिटेल्स ये कर सकते हैं। देन हमारे पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है उसको टिक करना है, address proof, birth certificate, caste certificate category के लिए, और ओपन के लिए इनकम सर्टिफिकेट, या कुछ हैंडीकैप है या एच आई वी पॉजिटिव थे उनका भी सर्टिफिकेट लगेगा। देन स्कूल सिलेक्शन कि हम हमारे एरिया के दस स्कूल सिलेक्ट कर सकते हैं एक से तीन किलोमीटर एरिया में। उसके बाद हम फॉर्म सबमिट करते हैं। देन हमारा, हम इसका पीडीएफ का प्रिंट निकाल के रख सकते हैं हमारे रेफरेंस के लिए। देन उसके बाद जब शॉर्टलिस्ट हो जाएगा तो स्कूल का नाम और यहाँ पे हम एडमिट कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डॉक्यूमेंट्स तो स्कूल को सबमिट कर दिए हैं, बट तहसील ने उसे अभी तक वेरीफाई नहीं किया है, इसलिए वो पेंडिंग दिखा रहा है। तो तहसील का जो कमेटी है वो क्या-क्या वेरीफाई करेगा, तो उसमें वो हमारे ओरिजिनल चेक करेगा और जो फॉर्म में भरा है एड्रेस और वो और आ, हमारे डॉक्यूमेंट का एड्रेस वो मैच करके देखेगा पहला तो। देन दूसरा बर्थ सर्टिफिकेट में बच्चे का नाम, उसका डेट ऑफ बर्थ वो भी कंफर्म होगा। तीसरा होगा कैटेगरी, कि जो कैटेगरी उसके लिए ही अप्लाई किया है। चौथा होगा गूगल मैप में जो लोकेशन दिया है, हमारा एड्रेस है और जो डिस्टेंस आया है वो मैच करके देखेगा। देन तहसील का कमेटी है जो फिजिकली भी हमारा जो एरिया है वो घर पे आके चेक कर सकता है हमारे पड़ोसियों के पूछ के कि ये पेरेंट और ये फैमिली यहाँ पे ही रहती है या नहीं। सो ये हो गया आरटी स्कूल का डिटेल इंफॉर्मेशन। आपको उस और कुछ जानकारी चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं इस पे एक नया डिटेल वीडियो बनाऊंगा। तब तक के लिए subscribe this channel, like, share and comment. Thank you, thank you very much.
बाय।